हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आज बनाने जा रही हूँ एक और नई डिजाइन का बेबी कैप। इसको आप गर्ल्स या बॉयज़ के लिए किसी के लिए भी बना सकते हैं। और देखिए इसे बनाने के लिए मैंने दो कलर की वूल ली है, नाइन नंबर सलाई ली है और देखिए वूल को मैंने डबल किया हुआ है। ये थोड़ी सी पतली वूल है, आप मोटी वूल का भी बना सकते हैं और पतली वूल का। तो देखिए सबसे पहले मैं इसमें फंदे डालूंगी ऐसे। ये देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, इस तरह से मैं इसमें पचास फंदे ले रही हूँ। पाँच के मल्टीपल से फंदे लेके आप किसी भी बच्चे का बना सकते हैं। ये देखिए यहाँ पे पचास फंदे मैंने ले लिए हैं। अब देखिए हम इसे उल्टा बुनेंगे, तो दोनों तरफ से इसको उल्टा बनाते हुए हम यहाँ पे बॉर्डर बनाएंगे। ये देखिए ऐसे इधर से भी उल्टा और उधर से भी उल्टा ही बुनेंगे, दोनों रो ऐसी ही जाएंगे उल्टी उल्टी ऐसे। तो देखिए ऐसे ही उधर की रो बनाएंगे इस तरह की। यहाँ पे तीन गांठ स्टिच में डालूंगी, दोनों तरफ की छह रो बनाऊंगी। उसके बाद मैं दिखाऊंगी ये बॉर्डर कंप्लीट हो जाएगा। और आप अगर बॉर्डर चौड़ा बनाना चाहते हैं तो आप यहाँ पे रो बढ़ा सकते हैं। ये देखिए यहाँ पे छह रो बना के कंप्लीट कर ली मैंने। तो देखिए एक, दो, तीन, तीन रो मैंने इधर से बनाई है और तीन रो इधर से बनाई है उल्टी उल्टी, एक, दो, तीन। अब देखिए यहाँ से हम सेकंड कलर ऐड करेंगे। पहले हम देखिए ये पांच फंदे बुनेंगे। ये देखिए एक उतार लिया, दो, तीन, चार, पाँच, पांच फंदे बना लिए। और देखिए अब हम यहाँ पे ये वाला कलर ऐड कर लेंगे। तो देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, ये देखिए इस तरह से। अब हम इस वाले से बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। यहाँ से ये वाला कलर ले लेंगे, दो, तीन, चार, पाँच, इस तरह से। इसके बाद फिर से पिंक से बुनेंगे पांच फंदे, दो, तीन, चार, पाँच। इसके बाद फिर से ये वाला कलर, इसको टाइट नहीं रखना है ज़्यादा वूल को, नहीं तो ये खिंचा खिंचा हो जाएगा। तीन, चार, पाँच, पूरी रो ऐसे ही बुननी है, पांच पिंक और पांच ग्रे।
ये देखिए यहाँ से अब हम पांच फंदे बुनेंगे, दो, तीन, चार, पाँच। अब हम यहाँ से पिंक कलर का लगा लेंगे। तो देखिए दो, तीन, चार, पाँच, ये देखिए इस तरह से। उसके बाद देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, ये देखिए इस तरह से ये रो बना के मैंने कंप्लीट कर ली। और देखिए इस चीज का आपको ध्यान रखना है, इधर पांच फंदे पिंक होने चाहिए और इस साइड में गिरे होने चाहिए। आपके फंदे ऐसे ही डले होने चाहिए, तब ये ज्वाइंट जब होगा तो पता नहीं चलेगा। अगर आपके दोनों तरफ ये पिंक पिंक हो जाएंगे तो यहाँ पे फंदे ज्यादा हो जाएंगे जहाँ पे आप इसको ज्वाइंट करेंगे। अब देखिए हम इसको उतारेंगे वूल अपने तरफ, यहाँ से हम पांच फंदे ये गिरे से बुनेंगे, वूल को इधर कर देंगे और यहाँ से फिर से पांच फंदे ऐसे। ये देखिए इसको इधर कर देंगे, इसको आगे लाएंगे और पांच गिरे पांच पिंक ऐसे बुनते हुए ये रो हम कंप्लीट करेंगे। ये देखिए पूरी रो ऐसे ही बनानी है। ये सबसे इजी है और बहुत ही जल्दी बनके कंप्लीट हो जाएगा। ये देखिए पांच पिंक बुन लिए, पिंक को पीछे कर देंगे, गिरे को आगे लाएंगे, यहाँ से पांच गिरे बुनेंगे। ये देखिए इसको इधर किया, इसको आगे लाई मैं और यहाँ से ऐसे ये पांच फंदे पिंक हो गए। ये देखिए, तो देखिए इस तरह से इसको बनाते हुए जाना है। आप देखिए यहाँ पे जो जैसा है उसको हम उल्टी रो में वैसे ही बुनेंगे, पांच पिंक ऐसे। और देखिए ये चार बुने, इसके बाद हम इस धागे को थोड़ा सा इधर कर लेंगे ऐसे, पांचवा फंदा बुन लेंगे ताकि यहाँ पे होल ना हो। अब हम इसको यहाँ से पांच ये गिरे के बनाएंगे।
दोनों तरफ से इसको ऐसे ही बुनते हुए जाना है। देखिए उसके बाद पांच गिरे, पांच पिंक बनाएंगे, पांच गिरे बनाएंगे और इधर की रो कंप्लीट हो जाएगी ये पूरी। ये देखिए इस तरह से, ये देखिए इस तरह से ये हो गया। आप देखिए इसी को रिपीट करते हुए हम इसको आगे बनाएंगे। तो यहाँ से जो पांच फंदे गिरे हैं उनको गिरे, पिंक है उनको पिंक, ये रो कंप्लीट करेंगे। उल्टे तरफ से मैंने आपको बता ही दिया है। तो इस तरह से मैं इसकी लंबाई को पूरा करती हूँ। जितना लंबा मुझे ऊपर के साइड चाहिए आप अपने बच्चे के अकॉर्डिंग बना सकते हैं। ईयर से लेके और सेंटर तक मतलब देख लें, थोड़ा सा नीचे रह जाएगा आधा इंच, तब मैं आपको दिखाऊंगी। तो थोड़ा सा मैं इसको कंप्लीट कर लेती हूँ, फिर मैं आपको आगे का दिखाती हूँ। ये देखिए मैंने इसकी लंबाई बना के कंप्लीट कर ली है। तो देखिए आप नाप के भी बना सकते हैं। तो देखिए यहाँ से नापेंगे तो ये साढ़े चार इंच करीब आ रही है। और देखिए सेंटीमीटर में देखेंगे तो ये ग्यारह सेंटीमीटर है। आप देखिए हम यहाँ से फंदे घटाना स्टार्ट करेंगे। तो फंदे किस तरह से घटाने हैं, देखिए इस तरह से यहाँ पे ये मैंने दो का एक कर दिया। उसके बाद एक फंदा हमने सेंटर में उल्टा बुन लिया, फिर से दो का एक करेंगे ऐसे। अब वूल को हम इधर कर देंगे, ये वाली पिंक वाली आगे लाएंगे तो यहाँ पे दो का एक करेंगे, फिर एक फंदा बीच में ऐसे ही बुनेंगे, उसके बाद दो का एक वूल को पीछे कर देंगे, ये वाली वूल आगे लाएंगे। यहाँ पे गिरे से दो का एक किया, उसके बाद एक फंदा बुना, फिर से दो का एक, वूल को पीछे कर देंगे, इस वाली को पिंक वाली को आगे लाएंगे, यहाँ पे दो का एक, एक फंदा सेंटर में बुन लिया, फिर से दो का एक, पूरी रो ऐसे ही बुनते हुए जाना है।
ये देखिए, अब गिरे से दो का एक करेंगे, एक फंदा बुनेंगे, यहाँ पे दो का एक। अब गिरे को पीछे करेंगे, पिंक को आगे लाएंगे। ये देखिए, दो का एक, एक बुना, फिर से दो का एक, पूरी रो लास्ट तक ऐसे ही बुनते जाना है। दो का एक, एक फंदा बुनेंगे, फिर से दो का एक, इस तरह से ये फंदे घटाते हुए बनाना है इसको ऐसे। इसको पीछे कर देंगे, इसको आगे लाएंगे, दो का एक करेंगे, एक फंदा बुनेंगे, फिर से दो का एक, इसको पिंक को आगे लाएंगे, यहाँ पे दो का एक करेंगे, एक फंदा बुन लेंगे, लास्ट में दो का एक। ये देखिए इस तरह से यहाँ पे फंदे घट रहे हैं। आप देखिए यहाँ से हम जो जैसा है उसको वैसे ही बना लेंगे। ये देखिए तीन फंदे पिंक और तीन ये देखिए गिरे। अब पूरी रो ऐसे ही बुनते जाना है। अब देखिए तीन गिरे और तीन पिंक। ये देखिए पूरी रो लास्ट तक हम बना लेते हैं इसको ऐसे ही। ये देखिए तीन पिंक बुन लिए और तीन गिरे इस तरह से। ये देखिए तो इधर से ऐसे देखिए घट गए। आप देखिए सीधे तरफ आ गए। आप देखिए हम सीधी रो पे आ गए हैं। तो यहाँ से देखिए तीन का एक किया और इसको पीछे किया, पिंक वाले को आगे लाएंगे ऐसे। यहाँ पे पिंक से तीन का एक कर देंगे। ये देखिए इसको पीछे करेंगे, इसको आगे लाएंगे। ये देखिए इस तरह से आपको फंदे सभी घटा लेने हैं, जितना लंबाई अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं आप। ऐसे तीन का एक करते जाना है लास्ट तक। ये देखिए ये देखिए, आप देखिए ये घटते हुए लास्ट में हमारे पास एक एक फंदा रह गए हैं। तो देखिए इस तरह से इसका लुक आ जाएगा। आप जितना मर्जी बड़ा बना सकते हैं, ये लेडीज का भी बना सकते हैं, बेबीज का, या फिर आप जेंट्स का भी बना सकते हैं इस तरह से लाइट कलर लगा के। तो देखिए अब मैं यहाँ से, ये देखिए यहाँ से मैंने बूल को कट कर दिया। अब देखिए हम इन फंदों में से ऐसे सभी में से ये इस तरह से सुई पे ले लेंगे सभी फंदे, एक भी फंदा छूटना नहीं चाहिए। ऐसे ये देखिए ऐसे ले लिए और देखिए यहाँ पे इस वाले में इस तरह से ये कर लेंगे इस तरह से। देखिए ऐसे आ जाएगा ये। तो अब हम इसको पलट लेंगे।
I think there are 30.
आप देखिए हम इसको सिलेंगे। तो सिलने के लिए जो फंदा मैंने इधर एक उतारा है उसी को हम लेंगे ऐसे। ये देखिए ये बहुत ही प्यारा सा बन के कंप्लीट होता है। यहाँ पे हम ऐसे बराबर इसको कर लेंगे ताकि ये छोटा बड़ा ना हो। सिर्फ हम वही फंदा ले रहे हैं जो मैंने दोनों तरफ से उतारा है। ये देखिए यहाँ पे अच्छे से हम टाँक देंगे और जो फंदे वाली बूल है उसको हम अंदर के साइड कर लेंगे। ये देखिए यहाँ पे देखिए ऐसे इस तरह से इसको हम अंदर के साइड ले आएंगे, फिर कट करेंगे थोड़ा सा। ये देखिए इस तरह से, ये देखिए इस तरह से मैंने इसको सीधा कर लिया और ये बन के तैयार है ऐसे। ये देखिए पता भी नहीं चलेगा यहाँ से इस तरह से ये ज्वाइंट होके आ गया। और देखिए यहाँ पे हम दोनों कलर से पॉम पॉम लगाएंगे तो ये बिल्कुल कंप्लीट है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you.